नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम अंकुर है और मेरे चैनल में आप सबका हार्दिक स्वागत है। फ्रेंड्स, हाल ही में हमने अपना इंग्लिश स्पीकिंग कोर्स स्टार्ट किया है, जिसमें मैं अभी तक आपको इंग्लिश स्पीकिंग के पार्ट 24 यानी 24 लेसन्स आपको कवर करा चुका हूँ और जिनमें मैं अभी तक फ्रेंड्स आपको बेसिक वर्ड्स प्रोनाउंसिएशन के बारे में मैंने आपको बेसिक जानकारी दी थी, कैसे हम साइलेंटली वर्ड्स को यूज़ करते हैं अपनी डे टू डे लाइफ में इंग्लिश में कन्वर्सेशन करने के लिए किसी सामने वाले व्यक्ति के सामने। तो फ्रेंड्स, आज हम कंटिन्यू करेंगे पार्ट 25 और उसमें हम बेसिक वर्ड्स प्रोनाउंसिएशन को ही अभी कंटिन्यू करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, फिर हम स्टार्ट करते हैं इंग्लिश स्पीकिंग का part 25। English speaking part 25। अब फ्रेंड्स, यहाँ पे हम देखेंगे कि हम कैसे कैपिटल एल को साइलेंटली यूज करते हैं अपनी इंग्लिश लैंग्वेज में। Capital L silent, A L M S alms, Hindi में आर्म्स यानी दान या भीख। B A L M English में बाम, हिंदी में बाम यानी दर्दनाशक मरहम। फ्रेंड्स, जैसा जो बाम हम अपने सरदर्द सरदर्द के लिए यूज करते हैं उस टाइप का बाम। अब हम देखेंगे फ्रेंड्स कैसे हम कैपिटल पी को साइलेंटली यूज करते हैं। Capital P silent, P S Y C H E, English में साइका, हिंदी में सायका यानी आत्मा या मानस। P S Y C I A T R I S T, English में साइकियाट्रिस्ट, हिंदी में साइकियाट्रिस्ट यानी मनोचिकित्सक। अब हम देखेंगे फ्रेंड्स कैसे हम कैपिटल टी को साइलेंटली यूज करते हैं। T silent, F A S T E N, English में फासन, हिंदी में फासन यानी किसी चीज को बांधना। N E S T L E, English में नेसल, हिंदी में नेसल यानी किसी चीज को प्यार से चिपकाना। अब हम देखेंगे फ्रेंड्स कैसे हम कैपिटल आर को साइलेंटली यूज करते हैं। Capital R silent, I R O N, English में आयरन, हिंदी में आयन यानी लोहा या press. W O R L D, English में वर्ल्ड, हिंदी में वर्ल्ड यानी संसार या दुनिया। अब हम देखेंगे फ्रेंड्स कैसे हम डब्ल्यू को, कैपिटल डब्ल्यू को साइलेंटली यूज कर सकते हैं। W silent, W R A T H, English में रैथ, हिंदी में रैथ यानी क्रोध या गुस्सा। W R A P, English में रैप, हिंदी में रैप यानी किसी चीज को लपेटना। W R E C K, English में रैक, हिंदी में रैक यानी तोड़ना या टूटा हुआ। फ्रेंड्स, अब आते हैं हम कैपिटल ई पे कि हम कैपिटल ई को कैसे साइलेंटली यूज करते हैं अपनी इंग्लिश लैंग्वेज में। कैपिटल ई जिसकी अपनी कोई ध्वनि नहीं है।
A S H A M E English में शेम, हिंदी में शेम यानी लज्जा। L A M E English में लेम, हिंदी में लेम यानी लंगड़ा आदमी। फ्रेंड्स, यहाँ पे ये चीज़ आप देख सकते हैं, यदि पहला स्वर कैपिटल ए होगा तो जो कैपिटल ए का उच्चारण होगा यानी कैपिटल ए का जो प्रोनाउंसिएशन होगा वो हिंदी के ए के रूप में होगा। अब बी पे आते हैं friends, W I F E English में वाइफ, हिंदी में वाइफ यानी पत्नी। N I N E English में नाइन, हिंदी में नाइन यानी नौ। L I N E English में लाइन, हिंदी में लाइन यानी लकीर। यहां पे आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, यदि पहला स्वर कैपिटल I होगा तो जो कैपिटल I का उच्चारण होगा यानी जो कैपिटल I का प्रोनाउंसिएशन होगा वो हिंदी में आई के रूप में होगा। अब सी पे आते हैं friends, N O S E nose, Hindi में नोज यानी हमारी जो नाक होती है friends. J O K E English में जोक, हिंदी में जोक यानी हंसी मजाक। H O A P English में होप, हिंदी में होप यानी आशा या उम्मीद। तो यहाँ पे आप ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, यदि पहला स्वर कैपिटल ओ होगा तो जो कैपिटल ए का कैपिटल ओ का उच्चारण होगा या जो कैपिटल ए ओ का प्रोनाउंसिएशन होगा वो हिंदी में ओ, ओ के रूप में होगा। अब हम डी पे आते हैं friends, T U N E English में ट्यून, हिंदी में ट्यून यानी ध्वनि या आवाज। J U N E English में जून, हिंदी में जून यानी जून का महीना। टी यू बी इंग्लिश में ट्यूब, हिंदी में ट्यूब यानी नली। तो फ्रेंड्स आप यहाँ पे ये देख सकते हैं, यदि पहला स्वर कैपिटल यू होगा तो जो कैपिटल यू का उच्चारण होगा यानी जो कैपिटल यू का प्रोनाउंसिएशन होगा वो हिंदी में या तो बड़ा ऊ होगा या यू के रूप में होगा। तो फ्रेंड्स ये था इंग्लिश स्पीकिंग का पार्ट 25, जिसमें मैंने आपको कैसे हम कैपिटल एल को साइलेंटली, कैपिटल पी को साइलेंटली, कैपिटल टी को साइलेंटली, कैपिटल आर को साइलेंटली, कैपिटल डब्ल्यू को साइलेंटली और हम कैसे कैपिटल ई को साइलेंटली यूज़ करते हैं अपने इंग्लिश के सेंटेंसेस में जब हम किसी से कन्वर्सेशन करते हैं अपनी डे टू डे लाइफ में नॉर्मल इंग्लिश लैंग्वेज में। तो आशा करता हूँ फ्रेंड्स कि मेरे इस प्रयास से आपको इन साइलेंट वर्ड्स के द्वारा कुछ नए नए वर्ड्स के बारे में भी जानकारी प्राप्त हुई होगी कि कैसे हम उन्हें उनका प्रोनाउंसिएशन करते हैं और कैसे हम उन्हें साइलेंटली यूज़ करते हैं अपनी इंग्लिश लैंग्वेज में। तो फ्रेंड्स, कृपया करके मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा और नीचे जो बेल आइकन दिया हुआ है उसको प्रेस ज़रूर कीजिएगा। और मैं हम इंस्टाग्राम और फेसबुक का लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दूंगा। तो फ्रेंड्स, मुझे इसी तरह से सपोर्ट करते रहिएगा ताकि मैं इंग्लिश लर्निंग के जितने भी लेसन्स लेके आऊँ वो इतने सिंपल, ईजी और एफिशिएंट वे में हो, जिससे आपका कॉन्फिडेंस बूस्टअप हो, आपका हेजिटेशन दूर हो जाए और आपकी इंग्लिश जो आप बोलें वो इतनी फ्लुएंट हो जाए कि आप अपनी सोसाइटी और रेस्पेक्ट में आपको खूब रेस्पेक्ट मिले, सोसाइटी में नाम मिले और आप हर जगह अपनी रेस्पेक्ट को बढ़ाएं। तो मेरा यही प्रयास है फ्रेंड्स कि आपकी पर्सनैलिटी ग्रूम हो जाए, आपको हर जगह रेस्पेक्ट मिले और आपकी इंग्लिश लैंग्वेज फ्लुएंट हो जाए। आपने अपना कीमती समय दिया फ्रेंड्स, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।